हलो फ्रेंड्स, वोल्किम है आपका हमारे इस टेक्निकल महदा वीरूप चानल में और मैं हूँ आपका दूस्त महदावालम दूस्त वाज मैं फोन की अन्बॉक्सिय और रिविव करने वाला हूँ, जो कि ये है ये, वीवो वीट्वेंटी, हला कि मैं वीवो वीट्वेंटी प्रो लेने वाला था, जो कि 5G फोन है, बट फ्रीवी में वो नहीं लिया, अब क्यों नहीं लिया, इसका रिजन हम बाद में डिस्कस करेंगे खर हम इसे यहाँ पर साइड में रख देते हैं, हला कि अभी तक आप मेरे जितने भी वीडियोस देखते हैं, overall मेरे शान पर जितने भी वीडियोस हैं, वो इस फोन से है, वीवो वाई 55S, जो कि अब एक्षेंज हो चुका है, सच बोलो तो मैं इसे बहुत ही ज़ादा मिस क चलते थे, शूटिंग से लेकर एडिटिंग तक, एडिटिंग से लेकर अपलोडिंग तक, थमनेन क्रियेट करना, या विर हर एक चीज में इसी फोन से करता था, खेर अब तो यह रहा नहीं, अब जो भी वीडियो आएगी, इसी फोन से आएगी, वीवो वी 20 से, तो खेर बिना वक्त जाय कि इसे हम अनबॉक्सिंग करते हैं, तो चलिए शुरू करते हैं, तो चलिए अब हम इसे अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, तो दूस्तों फाइनले निकल किया अगया फोन का बॉक्स जिस पे लिखा है वीवो वी 20, और ये देखिये, यहाँ पे भी वीवो व 20 लिखा हुआ है इसके अंदर है phone case चलि हम इसे निकालते हैं ये देखिए दोस्तों ये है SIM card ejector और ये है warranty card और ये है quick start guide जो की phone की सारे instructions से इसमें दिये हुए है आप चाहे तो इसे पढ़ सकते हैं खरी से हम side में रख देते हैं और ये है देखिए cover phone का back cover कितना transparent है और कितना smooth है और इसके अंदर है phone तो चलि हम इसे निकालते हैं ये देखिए दोस्तों कितने safety's रखा गया इस phone को और इसका color बहुत ही जादा amazing है खर हम फिलाल इसे side में रख देते हैं और दोस्तों ये है phone की IMEI number और ये है phone का charger जिस पे ये चीज़ मेंशन है वीवो flash charger 2.0 और ये है data cable चलि हम इसे बाहर निकलते हैं आपको बता दें दोस्तों कि ये जो cable है ये type-c cable है खर हम इसे भी side में रख देते हैं और ये है earphone इसे हम बाहर निकालते हैं खर इस earphone से हम आपको सुना नहीं सकता है इसलिए हम side में रख देते हैं अब दोस्तों बचिगा phone और accessors कच्रे जो की इस तरह से है आप देख सकते हैं इसे हम side में रख देते हैं और ये डबा ये दिखे दोस्तों डबबे पर क्या लिखा हुआ है वीवो made in India और इसका model है वीवो V2025 और यहाँ पर sunset melody 8GB RAM plus 256GB internal storage लिखा हुआ है sunset melody बोले तो ये जो look है इसी को sunset melody कहते है और यहाँ पर जो 11,990 रुपीज आप चाहें तो इसे online या offline market में जाकर खरिच सकते हैं अगर आप offline market में जाकर खरिचते हैं तो आपको 28,000 से कम में ही मिल जाएगा यहाँ पर देखे दोस्तों क्या लिखा हुआ है contact details in case of consumer complaints यहाँ पर address लिखा हुआ है number है email है आप चाहें तो दिएगा number पर contact कर सकते हैं और यह है phone तो चलिए हम इसे बाहर निकलते हैं यह दिखिए दोस्तों finally phone निकल के आ गया इसकी color जो है वो काफी ज़्यादा amazing है दोस्तों यह देखिए कितनी shining है मतलब उपर से देखते ही मजा जा रहा है आपको बता दें कि मैं घलती से midnight jazz वाला color चूज कर लिय था फिर मैंने उसे cancel करके यह order किया क्योंकि इसकी color जो है वो outstanding है इतना मजा रहा देखने में कि क्या बता हूँ आपको खैर हम इसे on कर लेते हैं यह देखिए दोस्तों vivo आ किया powered by android यानि android operating system है तो चलिए दोस्तों setup करने के साथ साथ कुछ बाते भी कर लेते हैं जैसा कि मै वो 5G phone है तो आपको बता दें कि vivo v20 pro में सिर्फ 128GB internal storage दे रहा है जबकि इस phone में 256GB internal storage दे रहा है और बात बाकि जितने भी features है वो लगभग same है अगर हम camera की बात करें तो उस phone में 64 megapixel के camera है और इसमें भी है बस वो 5G होने के कारण 2008 उसका ज्यादा है बट अगर हम internal storage के बात करें तो उससे कई गुना जादा बहता है क्योंकि उसमें 128GB है और इसमें 256GB internal storage है और इसमें expandable up to 1TB है अगर हम 5G network की बात करें तो आपको पता ही होगा कि 4G network तो ठीक से काम करी नहीं रहा है तो 5G तो बहुत दूर की बात है और वैसे भी 5G का फिलहाल कुछ भी अदा बात नहीं है किसी भी टेलीकॉम कंपनी का सिर्फ जियो के अलावा और वैसे भी मोकेश अंबानी ने सिर्फ अनाउंस किया था 5G network के लिए बट आप सभी को पता ही होगा कि फार्मा प्रोटेस्ट के करन सभी लोग जियो से पोर्ट करा रहा है इसलिए 5G network का clear cut कुछ भी दिखत और इसका जो डिस्प्लेय है वह 6.44 इंच की फूल एमलर डिस्प्लेय और इसकी जो बैटरी है वह 4,000 एमेश की जिससे आप फास्ट चार्ज कर सकते हैं 33W के फास्ट चार्ज 2.0 चार्जर से इस फोन के सेटिंग्स में जाके देखते हैं कि इसमें और क्या-क्या फैसलिट इस दी हुई है तो यह रहा सेटिंग्स और यह रहा अपाउट अपाउट पर क्लिक करने के बाद यहां पर बहुत सारे शीज शो करती है लाइक प्रोसेसर वगारा तो यहां पर हम एंडॉइड वर्जिन 11 पर क्लिक करते हैं तो यह देखें दूस्तों यह कुछ इस तरह से शो होता है और दूस्तों इसमें जो प्रोसेसर दिया हुआ है वो 2.3 गीगाहट स्नैप ड्रागन 720 जी ओक्ताकूर प्रोसेसर है जो की काफी जादा अमेजिंग बात है और इस फॉन की प्लस पॉइंट यह भी है कि आप इसे 30 मिनिट में 0-65% चार्ज कर पाएंगे और इस दूस्तों इसकी क्लारिटी इतनी अच्छी है कि क्या बढाऊं अपको तो दूस्तों अभी जो वीडियो देख रहे हैं आप ये वीवो वी 20 से है तो आपको फ्रंट कैमरा की कॉलिटी कुछ इस तरह से मिल जाता है तो उमिद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कीजिए